नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। जैसा कि आपको पता है कि भाई Satish Chandra की Medieval History की किताब चल रही है और एरा ऑफ बलबन मैंने आपको पूरा समझा दिया है। 1286 से लेके 1287 तक बलबन ने क्या क्या किया ये मैंने आपको समझा दिया। वैसे तो चैप्टर 6 की पार्ट 2 वाली पीपीटी है ये, लेकिन इसके दो पार्ट्स में मैंने आपको समझाया, एक एरा ऑफ बलबन और दूसरा पार्ट ये वाला है the Mongol and problem of the north west frontier, जो कि कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। देखते हैं भाई क्या है बलबन की कहानी, ये पूरी की पूरी कहानी आपको समझ में आएगी। यहाँ पे एक नक्शा दिखाया जा रहा है, sultanate of Delhi in the thirteen century. ये आपको दिख रहा है maximum extent of the Mongol invasion, मतलब कि किस हद तक मंगोलों ने मैक्सिमम एक्सटेंट किया, मतलब आप समझ सकते हैं बहुत दूर तक यहाँ मंगोल्स अटैक करके गए थे। लेकिन उसके बाद भी आप देखोगे कि इन मंगोल्स को वापस लौटना पड़ा है। बाउंड्री ऑफ सल्तनत क्या है, तो ये आपको सल्तनत की बाउंड्री दिख रही है। इस बाउंड्री की इस तरफ आपके मंगोल्स थे, ये अंदर आते थे, अटैक करते थे और कहीं ना कहीं इनको वापस भेज दिया जाता था लड़ लड़ के। तो Delhi sultanate ने कहीं ना कहीं इफेक्टिवली रिपल किया है मंगोल्स को। इस मंगोल इन्वेजन के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। एरा ऑफ बंगबल कंप्लीट हो चुका है, एरा ऑफ बलबन जरूर देख लीजिए, तो ये आपको पूरा का पूरा टॉपिक ठीक से समझ में आएगा। अब बात की जाए इंडिया की, देखिए इंडिया की जो नेचुरल बाउंड्रीज हैं, आपको पता है नॉर्थ में बहुत बड़ी हिमालय खड़ा हुआ है। अभी ये जो बहुत बड़ा हिमालय खड़ा हुआ है उसके चलते ऑब्वियस ही बात है इस हिमालय के नॉर्थ में जो है वो साउथ की तरफ आसानी से नहीं आ सकता और हम लोग नॉर्थ की तरफ आसानी से नहीं जा सकते चूंकि इतने बड़े पहाड़ खड़े हुए हैं। लेकिन जो नॉर्थ वेस्ट है इंडिया का वो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि वल्नरेबल है। अगर एक बार फिर से नक्शा देखा जाए, यहां आपको नजर आ नक्शा, तो आप कह सकते हो यहां से लेके यहां तक ये जो पूरा का पूरा इलाका है, ये पूरी की पूरी पहाड़ी चोटी है और इस पर्टिकुलर रास्ते से इंडिया के अंदर एंट्री मार पाना मुश्किल था और कहीं ना कहीं यहाँ पे भी मंगोलों का कब्जा था। लेकिन ये जो पर्टिकुलर रास्ते हैं यहाँ पे बहुत सी आप कह सकते हो प्लेन इलाके भी हैं और इधर पे आ जाओगे तो बहुत सारी आप कह सकते हैं माउंटेन पासेस भी हैं जिसके थ्रू बहुत आराम से नॉर्थ वेस्ट के इलाके से इंडिया के अंदर घुसा जा सकता है। और आप देख सकते हो कि महमूद ऑफ गजनी और मोहम्मद गोरी इंडिया में कैसे एंट्री मारेंगे, इन्हीं पासेस के थ्रू एंट्री मारेंगे और कहां से आएंगे वो। तो एक्सटर्नल इन्वेजन से हम लोग नॉर्दर्न साइड से तो बचे हुए थे, बट नॉर्थ वेस्ट में हम लोग कहीं ना कहीं वल्नरेबल थे। और इसी नॉर्थ वेस्ट से तुर्क्स आए, इसी नॉर्थ वेस्ट से हून, स्काइथियंस, जितने भी एम्पायर थे जिन्होंने किसी भी फॉर्म में इंडिया में पेनिट्रेट किया, वो इसी नॉर्थ वेस्ट के रास्ते से आए हैं। ठीक है, तो इन माउंटेन्स का कॉन्फ़िगरेशन कुछ ऐसा है कि मान लीजिए इंडिया में कोई रूलर राज कर रहा है और वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को सिक्योर करना चाहता है, तो अगर वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को सिक्योर करना चाहते हैं, जो पंजाब की फर्टाइल वैलीज है, सिंध की फर्टाइल वैलीज है, जो कि आप कह सकते हो आज का प्रेजेंट डे पाकिस्तान है। सिंध का एक बहुत बड़ा इलाका पाकिस्तान में, इनफैक्ट पूरा का पूरा सिंध तो पाकिस्तान में ही चला गया। पंजाब दो भागों में बढ़ गया, थोड़ा इंडिया की तरफ रह गया और थोड़ा पाकिस्तान के पास चला गया। तो ये जो पंजाब वाला पाकिस्तान और सिंध है, इस पर्टिकुलर इलाके तक आप किसी इन्वेडर को अगर नहीं पहुंचने देते हो तो कहीं ना कहीं चांस है, नहीं तो फिर आप वल्नरेबल हो जाओगे। क्योंकि बात यह है कि पंजाब और सिंध पाकिस्तान वाला, उसके बाद अगर इंडिया का जो रास्ता है, अब तो खैर बॉर्डर खड़ा हुआ है, लेकिन वो रास्ता काफी प्लेन है, तो बहुत आराम से पाकिस्तान की साइड से यहाँ पे इंडिया में एंट्री मारा जा सकता है। आप लाहौर पे चले जाइए, लाहौर के पास बहुत आराम से पाकिस्तान इंडिया के बीच की एंट्री है। तो कुल मिला के ओवरऑल अगर किसी इन्वेडर को पंजाब और सिंध के इलाके तक पहुंचने से रोकना है, मतलब पाकिस्तान, प्रेजेंट डे पाकिस्तान के इलाके में पहुंचने से रोकना है, तो भाई काबुल से लेके गजनी और कांदाहार तक की पकड़ होनी चाहिए उस पर्टिकुलर रूलर के पास। मतलब इंडिया में जो रूलर रूल कर रहा है उसके पास काबुल टू गजनी एंड कांदाहार की अगर ताकत होगी तो ही वो उसको पाकिस्तान के सिंध और पंजाब वाले इलाके से आने से रोक सकता है और ओवरऑल नॉर्थ वेस्ट से अटैक के चांसेस कम हो सकते हैं। ये जो काबुल टू गजनी एंड कांदाहार वाला इलाका है, इसके आसपास हिंदू कुश माउंटेन रेंजेस हैं और बेसिकली इन्हीं माउंटेन रेंजेस के नीचे से कांदाहार काबुल गजनी से होते हुए रीइंफोर्समेंट इन सैनिकों की सेंट्रल एशिया से इंडिया की तरफ आती थी। हमने देखा कि जो गजनविड्स थे वो भाई वेस्ट की तरफ तो जा नहीं पाए, तो ईस्ट की तरफ आने लगे। कहीं ना कहीं जो घुरिड्स थे ये भी वेस्ट की तरफ नहीं जा पाए ख्वारिज्मी एम्पायर के चलते, तो ईस्ट की तरफ आने लगे। तो ये जो गजनविड थे और कहीं ना कहीं जो ये घुरिड्स थे जो कि मोहम्मद गोरी वाले थे, डायनेस्टी वाले, ये सब इंडिया में क्यों एंट्री मार पाए? क्योंकि इन पर्टिकुलर इलाकों से चलते हुए इंडिया में एंट्री मारे। अगर ये पर्टिकुलर इलाके इंडियन रूलर से कंट्रोल में होते और कहीं वहीं उनको रोक दिया जाता तो वो इंडिया में एंट्री नहीं मार पाते। अब आप यहाँ पे देखो, वेस्ट एशिया की सिचुएशन काफी फ्लूइड थी और ये फ्रंटियर्स पा पाना Delhi sultanate के लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि जब इल्तुतमिश गद्दी पर बैठा था तो उस समय पे सबसे पहले तो Delhi sultanate की इसी बात पे हालत खराब थी कि कहीं ये मंगोल हमारी तरफ ना अटैक कर दें, बट फॉर्चुनेटली इनको थोड़ा समय मिल गया था। अभी वो सब चीजों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। Delhi sultanate के लिए इस पर्टिकुलर नॉर्थ वेस्ट के इलाके पे खासकर पंजाब और सिंध प्लेन्स के ऊपर काबू कर पाना बहुत मुश्किल था। रीजन बीइंग, यहाँ पे पहले ख्वारिज्मी एम्पायर था, ख्वारिज्मी एम्पायर यहाँ तक पहुंच चुका था। आपको पता होगा कि जब कुतुबुद्दीन ऐबक गद्दी पर बैठा तो कुतुबुद्दीन ऐबक किसका गुलाम था? मोहम्मद गोरी का। मोहम्मद गोरी का एक और गुलाम था जो कि कहीं ना कहीं आप देखोगे कि गजनी में राज में बैठा और गजनी वाले इलाके के पास ही ये पंजाब पंजाब वाले प्लेन्स थे, लेकिन बाद में ख्वारिज्मी एम्पायर ने उसको हरा दिया और ख्वारिज्मी एम्पायर वाला आके यहाँ पे पंजाब और सिंध के प्लेन में बैठ गया। और अब इस ख्वारिज्मी एम्पायर को देख के कहीं ना कहीं ये Delhi sultanate वाले डरने लगे, क्योंकि Delhi sultanate वाले थी तो टर्किश ट्राइब्स और उनकी बन नहीं पा रही थी ख्वारिज्मी एम्पायर से, पहले भी काफी लड़ाई हुई थी। तो उसके चलते ख्वारिज्मी एम्पायर ऑलमोस्ट इंदस तक पहुंच चुका था। तो ऐसा लगा कि भाई ये ख्वारिज्मी एम्पायर अटैक करेगा, बट ख्वारिज्मी एम्पायर से एक और बड़ा बवाल आ गया, वो थे मंगोल्स। ओके, इनफैक्ट जब कुतुबुद्दीन ऐबक मरा 1206 में से लेकर 1210, 1210 में जब कुतुबुद्दीन ऐबक मरेगा, उसके बाद ऐसा लगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक के सक्सेसर्स और ख्वारिज्मी रूलर के बीच में लड़ाई होगी, लेकिन उस समय पे मंगोलों ने चंगेज खान के अंदर अटैक कर दिया। किसके ऊपर? ख्वारिज्मी रूलर्स के ऊपर। उन्होंने अपने आप को बोला स्काउर्ज ऑफ गॉड, और यहाँ पे ख्वारिज्मी अंपायर को निस्तो नाबूद कर दिया, बर्बाद कर दिया मंगोल्स ने। उसने ख्वारिज्मी अंपायर की इतनी अच्छी सिटीज जो कि जक्साटस से लेके कैस्पियन सी तक फैली थी, गजनी से लेके ईरान तक फैली थी, सबके ऊपर आप कह सकते हो कब्जा हो गया। ओवरऑल मंगोल से बहुत बड़े इलाके में कब्जे पे आ गए। ठीक है, बहुत सारे आप देखोगे कि ख्वारिज्मी अंपायर के अंदर जो तुर्की सोल्जर्स काम करते थे वो जाके मंगोलों से मिल गए। अगर आप मंगोल के इलाके की बात करो तो मैं आपको एक नक्शा दिखाना चाहूंगा। इस पर्टिकुलर नक्शे को देखिए, ये पूरा का पूरा जो आपको कलर्ड इलाका दिख रहा है ना, चाहे वो पीला हो, चाहे वो वॉयलेट हो, पिंक हो, ग्रीन हो, ये सब मंगोल्स के अंदर था। वो तो अलग बात है कि चंगेज खान के मरने के बाद उसके जो बच्चे थे उन्होंने अपने अंदर ये इलाका बांट लिया, लेकिन पूरा का पूरा कलर्ड इलाका है किसके कंट्रोल में? मंगोल्स के कंट्रोल में। मंगोल काफी ताकतवर थे। आप देख सकते हो कि ब्लैक सी के चारों तरफ और कैस्पियन सी, ब्लैक सी के चारों तरफ तो नहीं बट ऑलमोस्ट ब्लैक सी का आधा कोस्ट और कैस्पियन सी का तो पूरा ही कोस्ट आप कह सकते हो कि मंगोलों के कब्जों के अंदर आ चुका था। तो Mongols were actually very powerful, बहुत ज्यादा ताकतवर हो गए थे मंगोल्स। तो पहले तो एक ख्वारिज्मी एम्पायर जो कि Delhi sultanate को एक मुसीबत लग रहा था, मंगोल तो उससे बड़ी मुसीबत थे। ठीक है, फिर मंगोल्स का एक तरीका था, जब वो कहीं पर अटैक करते थे तो टेरर को इस्तेमाल करते थे। फॉर एग्जाम्पल अगर वो कहीं पर अटैक करने जाएंगे तो पहले उस सिटी में मैसेज भिजवाएंगे कि देखो हम भाई अटैक कर रहे हैं, तुम लोग चाहो तो पहले सरेंडर कर दो, अगर पहले सरेंडर कर दोगे तो हम फिर भी तुम्हारे साथ थोड़ी बहुत दया दिखा देंगे। लेकिन ज्यादातर केसेस में सिटी सरेंडर करती नहीं थी। तो जब सिटी सरेंडर करेगी नहीं तो सिटी के जो भी सिटीजन्स हैं और जो भी आर्मी वाले हैं वो लड़ेंगे मंगोलो आर्मी से। जब लड़ेंगे और मंगोल आर्मी जीत जाएगी उसके बाद ये सोल्जर्स खुली लूट मचाएंगे। जो चीफ होंगे उस सिटी के, जो मिलिट्री रूलर्स होंगे जो कि कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस दिखा रहे थे, उनको मार देंगे, उनके वुमेन और चिल्ड्रंस को गुलाम बना लेंगे, सिविलियंस को भी नहीं छोड़ेंगे, उनमें भी बहुतों को मारा जाएगा। हाँ, मंगोल दिमाग वाले थे, जो काम के लोग होते थे उनको रख लेते थे, जैसे कि जो क्राफ्ट्समैन है इनको मंगोल आर्मी के लिए चुन लिया जाता था, जो एबल बॉडी मैन है उनको बहुत से इंपॉर्टेंट कामों के लिए चुन लिया जाता था, जैसे पानी को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना, लकड़ी वगैरह का कोई काम है, तो इस प्रकार के कामों के लिए जिनके लिए एबल बॉडीड मैन की जरूरत थी, क्राफ्ट्समैन की जरूरत थी, इनको नहीं मारते थे, इनको रख लेते थे, बाकी सबको मार डालते थे। तो चीफ को मार डालेंगे, तो चीफ को मार डालेंगे तो पहले वाले रूलर्स को कोई याद नहीं करेगा, लोग डरेंगे। जो सिटीजन इनके काम के नहीं होंगे उनको अच्छा लगा तो मार दिया, अच्छा लगा तो जिंदा रखा, बच्चों को और औरतों को जिंदा रखा। तो अपने काम की चीजें लोग जिंदा रखते थे, बाकी सबको मार देते थे।
आप समझिए यहाँ पे मंगोल क्या कर रहे हैं, अच्छी खासी सिटी का जो ट्रेड था, अच्छी खासी सिटी का जो क्राफ्ट वगैरह चल रहा था, उसको पूरी तरीके से मंगोल्स ने डिस्टर्ब कर दिया। तो मंगोल्स ने अपनी पॉलिटिकल राज के लिए पहले से जो एक सिटी फ्लोरिश कर रही है, उसका इतना अच्छा ट्रेड चल रहा है, उसको आके उन्होंने तबाह कर दिया। तो ऑब्वियस सी बात है, कल्चरल डीजनरेशन आएगा, इकोनॉमी को नुकसान पहुंचेगा, ये सब चीजें यहाँ पे हुई। ठीक है, सेटबैक हुआ इकोनॉमी को, कल्चरल लाइफ को। लेकिन धीरे धीरे जो जो भी इलाका कंट्रोल मंगोल के कंट्रोल के अंदर आया, वहां पे पीस आया, लॉ एंड ऑर्डर आया। भाई सीधी बात थी यहाँ पे कि मंगोल्स ने एक बार अपने आप को स्थापित कर लिया, तो स्थापित करने के बाद इन इलाकों में कहीं ना कहीं शांति आ गई, इन इलाकों में कहीं ना कहीं पीस आ गया। अब चाइना से होने वाला ट्रेड जो कि मेडिटेरेनियन सी तक जाता था, वो बिल्कुल पीसफुल इलाके में होता था, क्योंकि वहां पे मंगोल्स का एक अच्छा खासा राज चल रहा था। ठीक है, आप देखो कि जो मंगोल्स जब इलाके के ऊपर कब्जा करेंगे ना, तो ईरान, तूरान और इराक, ईरान और इराक के आसपास का जो पर्टिकुलर इलाका है आज के प्रेजेंट डे का, अगर आप इन मंगोल्स की बात को देखो तो मंगोलों के आने से पहले अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं ये इलाके बहुत फ्लोरिशिंग थे। आप ये पर्टिकुलर इलाका देखिए, ये आपको यहाँ पे नजर आएगा पर्शिया, प्रेजेंट डे जो ईरान का इलाका है। ठीक है, उसके अलावा अगर आप देखो तो टिग्रिस यूफ्रेटस यहां से निकल रही है, यहाँ इराक का इलाका है। इस इलाके में पहले ख्वारिज्मी एम्पायर का राज था और ये इलाके अपनी रिचनेस के लिए माने जाते थे, अपनी शान और शौकत के लिए माने जाते थे, बट मंगोलों ने पहले इन इलाकों को तबाह कर दिया। अब धीरे धीरे मंगोलों ने इन इलाकों को थोड़ा ठीक करने की कोशिश की, बट एकदम से आप ठीक नहीं कर पाओगे इन इलाकों को, समझ गए ना। एकदम से आपने बर्बाद कर दिया, एकदम से आप उनको ट्रेड स्थापित करके ठीक कर लो, ये पॉसिबल नहीं है। तो कई जनरेशंस निकल गई इराक को और ईरान जैसे इलाके को अपनी पुरानी प्रॉस्पेरिटी पाने में। ठीक है, फिर Delhi sultanate में भी फर्क पड़ा। अब जब इन इलाकों में ख्वारिज्मी एम्पायर था तो यहाँ बहुत सारे आर्टिस्ट थे, क्राफ्ट्समैन थे, थियोलॉजियंस थे, लीडिंग फैमिली के पर्सन्स थे। जब इनका अंपायर नीचे गिरेगा, ये सब दिल्ली की तरफ भागेंगे, क्योंकि मंगोल अंपायर पूरी तरीके से इस्लामिक साम्राज्य नहीं था और इनको कहीं ना कहीं कोई नई जगह चाहिए थी। और ये जो मंगोल्स थे ये बड़े क्रूर थे, बहुत क्रूअल थे, मार देंगे लोगों को, ज्यादा सोचेंगे नहीं। तो ऐसे केसेस में ये जो थियोलॉजियंस और नामी गिरामी स्कॉलर्स, लर्न मेंस पर्सन्स, ये किधर भागे? Delhi sultanate की तरफ भागे, क्योंकि उस समय पे ये अकेला मुस्लिम स्टेट बना था। जितने भी एलिट मुस्लिम ग्रुप्स थे वो कहाँ भागे? तो वो Delhi sultanate की तरफ भागे, समझ गए। और अब Delhi sultanate इस्लाम के सेंटर की तरह आगे बढ़ेगा। ओके, यहाँ पे इस्लाम को एक एम्फेसिस रखा जाएगा बॉन्ड ऑफ यूनिटी को लेके। जो नए सेक्शन ऑफ रूलर्स थे वो कहीं ना कहीं इस्लाम के नाम पे अपने आप को एक दूसरे के साथ एसोसिएट करने की कोशिश करेंगे। देखिए लिखा है, Thus there was emphasis on Islam as the only bond of unity among different sections of the new rulers. उसका रीजन ये था कि अब इस्लामिक सल्तनत बची नहीं थी। ख्वारिज्मी एम्पायर एक इस्लामिक सल्तनत थी, बट वो यहाँ पे खत्म हो चुकी थी। ठीक है, अब एक, एक और प्रॉब्लम थी, ये जो टर्किश इन्वेडर्स थे, they were cut off from their homeland. आप समझिए, ये इंडिया है, अभी नॉर्थ इंडिया में Delhi sultanate राज कर रहा है, इधर पूरा पूरा मंगोल फैल गए हैं। तो सेंट्रल एशिया से जो रास्ता था जिसके चलते ये टर्किश ट्राइब्स इंडिया के अंदर एंट्री मारी और अपने आप को उन्होंने Delhi sultanate बनाया, वो रास्ता तो ब्लॉक हो गया है, क्योंकि उस रास्ते पे मंगोलों का कब्जा हो गया है। तो अब ये जो टर्क्स हैं वो कहीं ना कहीं फंस गए हैं। फंस क्या गए मतलब वो सेटल से हो गए इंडिया के नॉर्दर्न इलाके में, और अब इंडिया के नॉर्दर्न इलाके से बाहर निकल पाना उनके लिए काफी मुश्किल था। तो अब ये जरूरी था ये Delhi sultanate के नवाबों के लिए जो नए रूलर्स इंडिया के अंदर आ रहे थे इस्लाम वाले, कि भाई ये इंडियन सिचुएशन के साथ जल्दी से जल्दी अपने आप को जोड़ सके। और सीधी सीधी बात ये थी, अब इनको इंडिया को भी अपनी जगह मानना था, क्योंकि सेंट्रल एशिया का एक बहुत बड़ा इलाका मंगोलों के कब्जों में जा चुका था, वो इलाका जल्दी वापस मिलने वाला था नहीं। तो ये जो पर्टिकुलर इलाका था जहाँ पे Delhi sultanate थी, इसको इन्होंने अपना माना और इसको कहीं ना कहीं आगे बढ़ाने की कोशिश की। इंडिया में मंगोल थ्रोट पहुंचा 1221 में। अब आप देखोगे कि जब ख्वारिज्मी रूलर जो कि क्राउन प्रिंस था जलालुद्दीन, ये हार गया। अच्छा मैं आपको बता दूं, ख्वारिज्मी जो अंपायर था उसका प्रिंस कौन था? क्राउन प्रिंस जलालुद्दीन था। अभी क्या हुआ कि जब चंगेज खान ने अटैक किया तो जलालुद्दीन भागा, चंगेज खान ने जलालुद्दीन को दौड़ाया, इंदस नदी के किनारे पे एक लड़ाई हुई और जलालुद्दीन हार गया। जलालुद्दीन हार गया, वो घोड़े पे बैठा, इंदस नदी क्रॉस की और वो इंडिया की तरफ भागा। जब वो इंडिया की तरफ भागा तो इंदस नदी के किनारे पहुंचा चंगेज खान। अब जब, अब आप ये समझिए, ये रहा इंडिया और ये बह रही इंदस नदी, पाकिस्तान में आज की डेट में बह रही है। अभी इंदस नदी के इस किनारे पे खड़े होकर चंगेज खान सोच रहा है कि मैं सेंट्रल एशिया की तरफ ध्यान दूं या मैं इंडिया की तरफ बढ़ूं। वो एक बहुत डिफाइनिंग पॉइंट था हिस्ट्री का। देखिए हिस्ट्री में बहुत सारे डिफाइनिंग पॉइंट्स हुए, मैंने आपको बताया ना कि एक कोई मोमेंट ऐसा आता है जहां पे कोई एक ऐसा डिसीजन लिया जाता है और आगे की पूरी हिस्ट्री बदल जाती है। आप अपनी लाइफ में भी देखिए, आपकी लाइफ में भी ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट इंस्टेंसेस आए होंगे जहां पे आपने एक डिसीजन लिया होगा और उस डिसीजन ने आपकी लाइफ बदल दी होगी। अच्छी बदली बुरी बदली उससे फर्क नहीं पड़ता, बट कहीं ना कहीं उन चीजों को देख के आप याद करते होगे कि यार वहां पे ऐसा कर देता तो ये हो जाता। कुछ इसी प्रकार का यहाँ पे हुआ। अगर ये इंडस नदी है और इधर खड़ा हुआ है आपका चंगेज खान, अब ये चंगेज खान सोच रहा है कि इंडिया की तरफ अटैक करूं या सेंट्रल एशिया की तरफ जाऊं। अगर वो इंदस क्रॉस करके इंडिया की तरफ अटैक कर देता तो हो सकता है कि आज इंडिया की हिस्ट्री बिल्कुल बदली हुई होती, क्योंकि उस समय पे जो Delhi sultanate थी इंडिया के अंदर वो ज्यादा ताकतवर थी नहीं। 1206 में स्टैब्लिश हुई थी, ओके, कुतुबुद्दीन ऐबक मर चुका था, ओके, और उस समय पे इंडिया इस मंगोलों के ऑनस्लॉट को झेल पाता ये ज्यादा कह नहीं सकते। लेकिन चंगेज खान इस इंदस नदी किनारे तीन महीने तक घूमता रहा। फाइनली उसने डिसाइड किया कि इंडिया की तरफ नहीं जाएंगे, ये जो ख्वारिज्मी एम्पायर के बचे हुए पोर्शन है इनको कब जाएंगे। तो पर्शिया और उसके आसपास इराक वगैरह का इलाका था जहां पे ख्वारिज्मी एम्पायर था, उस इलाके को पूरी तरीके से कब्जाने के चक्कर में चंगेज खान ने पहले फोकस किया। अब इसके चलते आप देखोगे कि चंगेज खान इंडिया की तरफ नहीं आया। अभी चंगेज खान इंडिया की तरफ क्यों नहीं आया, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है और अलग-अलग हिस्टोरियंस ने अपने हिसाब से अलग-अलग जवाब दिए। इंडिया में जो उस समय का टर्किश स्टेट था वो काफी कह सकते हैं कि कमजोर था, और अगर मंगोल्स चंगेज खान के अंदर इंडिया की तरफ आ जाते तो चंगेज खान वैसे भी लोगों को मारने के लिए, काटने के लिए, हजारों लाखों लोगों को उसने मारा, इन सब चीजों के लिए बहुत फेमस है। तो ये डेथ, डिस्ट्रक्शन, डिवास्टेशन कहीं ना कहीं इंडिया में भी आ जाता। ओके, तो जितना टर्क्स ने इंडिया वालों को मारा था उससे ज्यादा तो मंगोल यहाँ पे तबाही मचाते, लोगों को लूटते। तो ये मंगोल्स सेंट्रल एशिया की तरफ चले गए, बेसिकली ख्वारिज्म अंपायर का जो इलाका था वहां चले गए। और आप कह सकते हो कि कुछ समय के लिए जो Delhi sultanate था इसको थोड़ा पीस मिल गया। अब ये जलालुद्दीन वाले किस्से की बात कर लेते हैं। ओके, जलालुद्दीन ख्वारिज्मी अंपायर का था, इंदस नदी पार करके वो भाग के Delhi sultanate के पास पहुंचा और Delhi sultanate के पास पहुंच के उसने असाइलम की भीख मांगी। अब Delhi sultanate में जो रूलर्स बैठे थे वो ये जानते थे कि अगर इस जलालुद्दीन को हमने असाइलम दे दिया तो मंगोलों से पंगा लेने वाली बात हो जाएगी, चंगेज खान से पंगा लेने वाली बात हो जाएगी। तो भैया Delhi sultanate के रूलर्स ने जलालुद्दीन के सामने हाथ जोड़ लिया कि भैया तुम ख्वारिज्मी अंपायर वाले हो, तुम्हारा हमसे कोई लेना देना है नहीं, तुम यहां से जाओ भैया, तुम्हारी हम मदद नहीं कर पाएंगे। तो जलालुद्दीन को Delhi sultanate के रूलर से मदद नहीं मिली। Delhi sultanate के रूलर्स की खुद ही हालत खराब थी कि मंगोल खान ने अटैक ना कर दिए, चंगेज खान अटैक ना कर दिए। तो भाई जलालुद्दीन वापस चला गया और सिज सतलज नाम का इलाका है, Cis Sutlej, C I S S U T L E G, तो जो सिज सतलज नाम का इलाका है वहां पे जाके ये जो जलालुद्दीन है वो रहने लगा। अभी सिज सतलज नाम के इलाके में क्या क्या आता है, तो ये जो सिज सतलज वाला इलाका है ये कौन सा इलाका है, आप कह सकते हो कि छोटे छोटे जो स्टेट्स थे उस समय के पंजाब रीजन के वो यहाँ पे आते थे। जो नॉर्थ में सतलज नदी, आप मान लीजिए ईस्ट में आपके हिमालयाज आ गए, और साउथ में आपकी यमुना नदी आ गई, और वेस्ट में सिरसा डिस्ट्रिक्ट आ गई आपकी हरियाणा, हरियाणा की। तो इसके बीच का जो पर्टिकुलर इलाका है इसको आप सिज सतलज स्टेट बोल सकते हो। आज की डेट में मोहाली, फिर जालंधर, चंडीगढ़, होशियारपुर, भटिंडा, लुधियाना, फिरोजपुर, अंबाला, फरीदकोट, फतेहगढ़, यमुनानगर, ये सब पर्टिकुलर जो इलाके हैं वो सिज सतलज में ही आते हैं। तो ये सिज सतलज वाले जो इलाके में था ये जलालुद्दीन बैठा हुआ था, ठीक है। ये जलालुद्दीन पहले तो क्या Delhi sultanate से मदद मांगने, Delhi sultanate से मदद मिली नहीं, इंदस क्रॉस करके दूसरी तरफ जा नहीं सकता, चंगेज खान तलवार लिए खड़ा था, तो ये जलालुद्दीन बेचारा बीच में फंस गया, सिज सतलज के इलाके में था। अब सिज सतलज के इलाके में ये था, जलालुद्दीन फंसा हुआ है वहां पे, चंगेज खान को पता चल गया, चंगेज खान ने अटैक कर दिया। शुरुआत में जब चंगेज खान यहाँ पे घुसेगा और मंगोल्स की आर्मी घुसेगी तो वो एक्चुअली में जलालुद्दीन को पकड़ने के लिए आएंगे, लेकिन उनका एक और मोटिव था कि थोड़ा बहुत इंडिया की तरफ भी घुस जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
फिर आप देखोगे कि इल्तुतमिश के समय पे मैंने आपको बताया था बहुत सारे लोगों ने इल्तुतमिश से बगावत कर दी थी। यालदूस था, कुबाचा था, इन लोगों ने इल्तुतमिश से बगावत करके लाहौर मुल्तान पे कब्जा कर लिया। धीरे धीरे लाहौर और मुल्तान को वापस इल्तुतमिश ने अपने पास ले लिया, ठीक है। तो उस समय पे तो आप कह सकते हो कि मंगोल्स के अगेंस्ट एक स्ट्रॉन्ग लाइन ऑफ डिफेंस आ गई, किसके पास? Delhi sultanate के पास। लेकिन बीच बीच में आप देखोगे कि जैसे जैसे Delhi sultanate आगे बढ़ेगी वैसे वैसे कभी मंगोल अंदर घुसेंगे, फिर थोड़ा बहुत मंगोल को पीछे ढकेलेंगे Delhi sultanate वाले, फिर मंगोल अंदर घुसेंगे, फिर Delhi sultanate वाले उनको पीछे ढकेलेंगे। और ये प्रॉब्लम शुरुआत से ही थी, इल्तुतमिश से लेके आप रजिया सुल्तान से लेके उसके बाद बलबन को देखोगे और आगे जो भी रूलर्स आते जाएंगे वो कहीं ना कहीं मंगोलों से बहुत परेशान रहेंगे। Changez Khan की मृत्यु हो गई 1227 में, ठीक है। अभी जब Changez Khan की मृत्यु होगी तो ये जो मंगोल एम्पायर है ना, ये बहुत सारे हिस्सों में बढ़ जाएगा। माइटी मंगोल एम्पायर, कितना बड़ा मंगोल एम्पायर तो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले फोटो में दिखाया भी था, ये अलग अलग हिस्सों में बढ़ गया था। तो जो मंगोल्स बातू खान के अंदर थे वो रशिया के ऊपर कब्जे में चले गए। एक मिनट जरा इसके मार्कर को मैं ऑन कर दूं। हाँ, तो बातू खान भी आपका Changez Khan का बेटा था, रशिया वाला हिस्सा इसके अंदर में चला गया। Till 1240 the Mongols desisted from making any encroachment in India beyond the rivers Indus river. तो 1240 तक ज्यादातर मंगोल्स अंदर नहीं घुसे, थोड़ा बहुत तो अंदर घुसे थे बट वो वापस लौट गए। कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर समय तक 1240 तक मंगोलों का जो प्री ऑक्यूपेशन था वो इराक और सीरिया था। वो इराक और सीरिया पे पूरी तरीके से कब्जाना चाहते थे। इसके चलते जो Delhi sultanate के सुल्तान थे इनको समय मिल गया। आपको पता है 1236 से लेकर 1239 तक रजिया का राज था, उसके बाद आएगा बलबन का राज। बलबन, रजिया, इन सब ने कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग आर्मी डेवलप की थी Delhi sultanate की। 1241 में तैर बहादुर करके मंगोल फोर्सेस का एक कमांडर था, ठीक है, हेरत में, हेरत प्रेजेंट डे अफगानिस्तान में। ओके, ये लाहौर आ गया। अभी जब ये लाहौर आ गया तो अफरा तफरी सी मच गई। लाहौर में उस समय पे जो गवर्नर बैठा था वो अब अकेले तो मंगोलों से लड़ नहीं पाएगा। भाई बिल्कुल अफरा तफरी हो गई, मंगोलों ने अटैक कर दिया, मंगोलों ने अटैक कर दिया। इस गवर्नर ने जल्दी से दिल्ली पे पैगाम भेजा कि भाई मदद को आओ, मदद को आओ। दिल्ली से मदद आ ही नहीं रही थी तो गवर्नर भाग गया। गवर्नर को पता चल गया था कि मंगोलों से लड़ने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि इतनी बड़ी आर्मी है, Delhi sultanate से कोई मदद आई नहीं। तो कहीं ना कहीं ये गवर्नर भाग गया। मंगोल्स लाहौर में घुसेंगे और पूरा टाउन बर्बाद कर देंगे। फिर कुछ हद तक ये मंगोल्स मुल्तान में भी घुसाएंगे। लेकिन अब तक आप देखोगे कि 1245 के बाद यहाँ पे बलबन की एंट्री होगी। बलबन बहुत तेजी से इस तरफ अपनी आर्मी लेके आएगा और कहीं ना कहीं मंगोलों को पीछे ढकेलेगा, ठीक है। अब बलबन के सामने और भी बहुत से इश्यूज थे। बलबन के सामने बहुत सारे अपोजिशन में लोग खड़े हो गए थे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बलबन को हटा के 1253 में इमादुद्दीन रैहान को बैठा दिया था। इमामुद्दीन रह ये इमादुद्दीन रैहान पहले से ही एक्टिव था वहां की पॉलिटिक्स में।
कुल मिला के इस पूरी इंटरनल क्वैगमायर में जहां पे बलबन अपने अपोजिशन के अगेंस्ट लड़ रहा था, पॉलिटिक्स कर रहा था, उस समय पे मंगोलों को एक मौका मिल गया और मंगोलों ने फिर से लाहौर पे अटैक किया, लाहौर पे फिर से कब्जा कर लिया। Okay, even some Turkish nobles including Sher Khan the governor of Multan threw in their lot with the Mongols. कहने का मतलब यह है कि कुछ टर्किश के जो गवर्नर थे, मतलब कि फॉर एग्जाम्पल जो बलबन के और Delhi sultanate की सेंट्रल अथॉरिटी के अंदर जो गवर्नर्स थे, जो दिल्ली बाहर सल्तनत के बिहाफ पे उस पर्टिकुलर इलाके के ऊपर कब्जा करके बैठे थे, वो मंगोल्स के साथ बैक एंड डील कर लेंगे कि ठीक है भाई हम आपके साथ हैं, हम आपकी मदद देंगे इस पर्टिकुलर इलाके को जीतने में, बाद में हमें अपने राजा बना लेने देना। ये गवर्नर सोचेंगे कि हम गवर्नर हैं इस Delhi sultanate के अंदर, इससे अच्छा हम गवर्नर बन जाते हैं मंगोलों के अंदर, ये मंगोल Delhi sultanate वालों से ज्यादा ताकतवर है। बलबन यहाँ बहुत लड़ा मंगोलों से। धीरे धीरे आप देखोगे कि दिल्ली की जो बाउंड्री थी वो कम हो रही थी। पहले इंदस थी, फिर झेलम हुई, फिर ब्यास हो गई, मतलब मंगोल थोड़ा थोड़ा करके अंदर घुसते आ रहे थे। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि बलबन बिल्कुल ही हार रहा था, बलबन धीरे धीरे मंगोलों को पीछे भी ढकेल रहा था, बट मंगोल प्रेशर उसके ऊपर बहुत था। अभी मंगोलों को, अगर बलबन को सिर्फ मंगोलों से लड़ना होता तो बात अलग थी। बलबन के राज में हर कोई यहाँ पे विद्रोह कर रहा था, राजपूत तो विद्रोह कर रहे थे, एक्सटर्नल मंगोलों का अटैक तो हो ही रहा है, चहलगानी उसको तो परेशान कर रहे हैं, <clears throat> अपोजिशन बहुत था आप कह सकते हो बलबन की तरफ। लेकिन बलबन ने फिर भी किसी तरीके से लड़ाई करी। मुल्तान जो कि कहीं ना कहीं मंगोलों ने जीत लिया था, उसको बलबन ने जैसे तैसे करके रिकवर किया। तो बलबन को एज ए रूरल काफी प्रॉब्लम झेलनी पड़ी। उसने फोर्स का भी साथ लिया, उसने डिप्लोमेसी का भी साथ लिया। उसको पता था कि भाई मंगोल बहुत ताकतवर है, तो जब जरूरत पड़ी तो उसने मंगोलों के साथ आर्मी भी भेजी लड़ने के लिए। At the same point of time उसने डिप्लोमेसी भी करी। तो उसने तबर हिंदा यानी कि भटिंडा, सुनाम और सुमाना, यहाँ पे फोर्ट्स बनवाए, यहाँ पे अपनी स्ट्रांग आर्मी को प्लेस करवाया ताकि ये मंगोल ब्यास नदी को क्रॉस करके इस तरफ ना आ पाए। अब देखिए यहाँ पे जो बलबन था वो दिल्ली में रहा। आपको याद होगा औरंगजेब कहीं ना कहीं मराठास के अगेंस्ट युद्ध जीतने के लिए साउथ में ही जाके बैठ गया था। यहाँ पे बलबन ने सोचा कि चलो मैं भी एक काम करता हूँ, थोड़ा नॉर्थ वेस्ट की तरफ चलता हूँ, मैं पास में रहूंगा तो ज्यादा अच्छी तरीके से मंगोल अटैक को रिपेल कर पाऊंगा। लेकिन यहाँ पे बलबन के पास एक परेशानी नहीं थी। बलबन जानता था कि अगर मैंने दिल्ली के सेंट्रल गद्दी छोड़ दी तो मेरे पीठ पीछे गद्दार बहुत हैं, ये मेरे पीठ पीछे फिर यहाँ पे फिर से षड्यंत्र करने लगेंगे। तो बलबन के साथ एक प्रॉब्लम थी कि वो दिल्ली नहीं छोड़ सकता था, उसका दिल्ली में बैठना बहुत जरूरी था। अगर वो दिल्ली नहीं बैठता तो दिल्ली वाले उसको कहीं ना कहीं उखाड़ के फेंकने की कोशिश करते। तो वो खुद दिल्ली पे रहा और बहुत लंबे डिस्टेंट एक्सपेडिशंस पे नहीं जाता था, क्योंकि दिल्ली की सेंट्रल सीट के ऊपर कंट्रोल करना बहुत जरूरी था।
अब आप यहाँ पे देखोगे कि बैक एंड से जैसे तैसे करके इन मंगोल्स के साथ दोस्ती करने की कोशिश की यहाँ पे बलबन ने। तो उसने हलाकू करके मंगोल रूलर था, एक Mongol to Khan of Iran था, इन सब के पास उसने कहीं ना कहीं आप देखोगे कि अपने एनवॉयस भेजे, इनके साथ बातचीत करने की कोशिश की। हलाकू से कुछ लोग बातचीत करने के लिए दिल्ली भी आए, बलबन ने इनका खूब स्वागत किया। बलबन ने बोला कि ठीक है भाई, ये जो पंजाब मंगोलों के कंट्रोल के अंदर है, इस पंजाब पे हम लोग ज्यादा नहीं जाएंगे। तो मंगोल की एक टुकड़ी ने बोला कि ठीक है भाई, हम दिल्ली पर अटैक नहीं करेंगे। अब आपको यहाँ पे कुछ चीजें समझनी पड़ेंगी। आप ये देखिए, एक आपको यहाँ पे नजर आ रहा है इलखानात मंगोल, ये अलग मंगोल्स हैं। शगाताई खतनात ये अलग है, यहाँ का कंट्रोल अलग है। Khanate of the golden horde ये अलग है, Khanate of the great Khan ये अलग है। इंडिया की बाउंड्री एक तो ये खनात ऑफ द ग्रेट खान से लग रही है, लेकिन Khanate of the great Khan से खतरा इसलिए था चूंकि यहाँ बहुत बड़ी हिमालयन रेंज खड़ी थी, तो इसको क्रॉस करके इधर आना मुश्किल था। लेकिन ये पर्टिकुलर इलाका इधर से शगाताई खनात वाला और इलखानात वाला, ये जो वॉलेट में दिख रहा है और ये थोड़ा बहुत यहाँ पिंक में जो दिख रहा है, इन दो इलाकों से मंगोल इंडिया के अंदर एंट्री मार के अटैक कर सकते थे। तो इन्हीं दोनों इलाकों के साथ यहाँ पे मांडवली करने की कोशिश कर रहा था बलबन। अब समझिए यहाँ पे ये बलबन यहाँ मांडवली करने की कोशिश कर रहा है। ये जो शगाताई खनेत है मंगोल वाला, इसके साथ भी मांडवली कर रहा है, और ये जो इल खनेत है इसके साथ भी मांडवली कर रहा है। थोड़ा मैं इसको मिटा दूं तो थोड़ा और क्लियर दिखेगा, ठीक है। हाँ, तो ये जो इल खनेत पर्शिया वाला इलाका है और ये जो शगताई खनेत है, इन दोनों जगहों पे बलबन मांडवली करने की कोशिश कर रहा है। कुछ हद तक वो मांडवली करने में यहाँ पे सक्सेसफुल भी रहा। हलाकू से तो कुछ लोग भी आए और यहाँ पे आके उसने बात की। हलाकू एक रूलर का नाम था, मंगोल रूलर था ये। अब आप समझिए, ये अलग-अलग कलर्स में जो आपको इलाके दिख रहे हैं, यहाँ की पॉलिटिक्स भी अलग-अलग हो गई है। और जब इलाके बढ़ जाते हैं तो आपस में लड़ाई होने लगती है, भले आप एक ही एंसेस्टर से निकले हो। तो ये जो इल खनेत वाला इलाका था मंगोलों का, जो शगतई खनेत वाला इलाका था मंगोला का, इनकी आपस में नहीं बनती थी, इनके आपस में काफी लड़ाई थी। और ये जो शगतई खनेत वाला इलाका है ये ट्रांस ऑक्सियाना रीजन में भी आता था। समझिए, ये ट्रांस ऑक्सियाना रीजन में भी आता था। अगर आप बात करोगे कि भाई ये ट्रांस ऑक्सियाना रीजन में क्या-क्या आता है, तो modern day eastern Uzbekistan, southern Kazakhstan, कुछ हद तक साउदर्न किर्गिस्तान और तजिकिस्तान का थोड़ा सा इलाका, ये सब कहां पे आता है? तो ये सब आता है आपका ट्रांस ऑक्सियाना में। आप समझिए, ये जो इल खनेत वाला था इसने कहीं ना कहीं बलबन के साथ अच्छे रिश्ते कर लिए और इल खनेत वाले ने बोला कि ठीक है भाई, बलबन से बोला कि हम तुम पे अटैक नहीं करेंगे। ये जो शगतई खनेत वाला था इसका काम नहीं बन पाया। इसको लगा कि भाई हम कहीं ना कहीं इंडिया के ऊपर अटैक करेंगे, Delhi sultanate के ऊपर अटैक करेंगे। आप समझिए, ये जो इंदस नदी है, इस इंदस नदी के बेसिन में ही है आपका मुल्तान, ऑलमोस्ट मुल्तान के पास से ही बहती है जो इंदस नदी है। अब हुआ ये कि मुल्तान जैसे तैसे करके मंगोलों से वापस छीना किसने? बलबन ने। ठीक है भाई, और मुल्तान पे अपने एल्डेस्ट बेटे प्रिंस महमूद को बैठाया बलबन ने। बलबन को लगा कि मैं अपने बेटे को बैठाऊंगा तो मेरे साथ कोई धोखा नहीं होगा और वो कहीं ना कहीं अफेयर्स को देखे रहेगा। ठीक है भाई, ये जो मुल्तान और 20 की लाइन थी जो कि कहीं ना कहीं मंगोलों के साथ बना रखी थी, और ये मांडवली हुई थी कि भाई कोई मंगोल इंडिया की तरफ नहीं घुसेगा, लेकिन फिर भी घुसे, थोड़ा बहुत इनकाउंटर हुआ और यहाँ पे ये जो प्रिंस महमूद था जो कि बलबन का बेटा था, ये मारा गया। आप देखोगे कि बलबन 1286 में मरेगा, 1286 में, लेकिन बलबन ने जो भी मंगोलों के साथ अरेंजमेंट्स किए थे वो बाद में Delhi sultanate को काम आएंगे। 1292 में अब्दुल्ला जो कि हलाकू नाम के राजा का ग्रैंडसन था, वो दिल्ली की तरफ बढ़ेगा 1.5 लाख हॉर्सेस के साथ। और बलबन की जो फ्रंटियर लाइन थी तबर हिंदा सुनाम के पास जो बनाई गई थी, वहां पे जलालुद्दीन खिलजी की तरफ से जो आर्मी होगी वो कहीं ना कहीं हलाकू के ग्रैंडसन अब्दुल्ला को रोक देगी। तो कुल मिला के ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट्स किए थे, आप समझिए बात को, अटैक हो रहा है शगतई खनेत की तरफ से, ठीक है ना। ये वाला इल खनेत शांत है, अभी इल खनेत और शगतई खनेत मिलके अगर इंडिया की तरफ अटैक कर देते ना, नहीं रोक पाता खिलजी। लेकिन जलालुद्दीन खिलजी ने इसलिए रोक लिया क्योंकि अकेले को शगतई खनेत की तरफ से यहाँ पे अटैक हो रहा था। थोड़ी बहुत मांडवली हुई, ठीक है ना। मंगोलों ने बोला ट्रूस कर लेते हैं। Delhi sultanate के रूलर्स ने बोला कि भाई मंगोलों को फालतू में ह्यूमिलिएट मत करो, ह्यूमिलिएट करोगे तो सब मिल जाएंगे, फिर मिल के अटैक करेंगे, हम कुछ नहीं कर पाएंगे। तो 4000 मंगोल्स ने इस्लाम रेस किया और दिल्ली के पास आके रहने लगे। अब ये मंगोल अटैक क्यों कर रहे हैं, आप कह सकते हो Delhi sultanate की तरफ। रीजन भी कि ये जो इलखनेत वाले थे ये शांत बैठे थे, ठीक है, इलखनेत वाले शांत बैठे थे। ये जो ट्रांस ऑक्सियाना वाले शगतेत वाले थे इनकी बन नहीं रही थी इलखनेत वालों से, तो इनको जैसे तैसे करके एक्सपेंड करना था। एक्सपेंड करने के लिए इन्होंने कहीं ना कहीं एक कैंपेन शुरू कर दिया इंडिया के अगेंस्ट। ओके, मैं आपको एक बात बता दूं कि ये दोनों आपस में भी बीच में बहुत बार लड़ रहे थे उस समय पे। ये तो जो मंगोल, ये पूरा इलाका मंगोलों के अंदर था, ये मंगोल्स आपस में भी फैक्शंस बना के अपने आपस में लड़ रहे थे। जब तक चंगेज खान था तब तक सेंट्रलाइज कंट्रोल था, बाद में सब अपने अपने इलाके में बढ़ गए और अपने अपने इलाके में अपने अपने हिसाब की ये लोग पॉलिटिक्स करते रहते थे। तो अब आप देखोगे कि ट्रांस ऑक्सियाना का जो रूलर था दवा खान, उसने बारह सौ संतानवे में 1297 में अटैक कर दिया दिल्ली की फोर्ट पे। 1299 में इसी दवा खान का जो बेटा था कुतलुक ख्वाजा, ये 2 लाख की सेना लेके आया दिल्ली पे कहीं ना कहीं अटैक करने के लिए। दिल्ली का कम्युनिकेशन आपस के इलाकों से तोड़ दिया, बहुत सारे दिल्ली की स्ट्रीट्स में घुस भी गए। अलाउद्दीन खिलजी रूलर था, अलाउद्दीन खिलजी को पता चला, अलाउद्दीन खिलजी ने काउंटर, यहां पे आप कह सकते हो कि स्ट्रैटेजी चली। अलाउद्दीन खिलजी अपनी आर्मी को लेके पहुंचा, मंगोल्स कुतलुक ख्वाजा के अंदर अपनी आर्मी लेके खड़े थे, ठीक है, सामने एक दूसरे के खड़े रहे, बहुत दिन तक कैंपिंग चलती रही, बीच में थोड़ी बहुत लड़ाई हुई, मंगोल्स की तरफ से भी लोग मरे और अलाउद्दीन खिलजी का एक फेमस जनरल था वो मर गया यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे फुल स्केल बैटल नहीं हुआ और कहीं ना कहीं मंगोल्स वापस भी लौट गए। अब आप समझिए यहाँ पे बात को, मंगोल्स आ रहे थे, जा रहे थे, आ रहे थे, जा रहे थे। 1303 में मंगोल फिर आएंगे। उस समय भी अलाउद्दीन खिलजी राजपूताना में चित्तौड़ के अगेंस्ट घूम रहे थे। जैसे अलाउद्दीन खिलजी को पता चला कि मंगोलों ने अटैक कर दिया, ये वापस भागे दिल्ली की तरफ, एक दूसरे के सामने कैंप करने लगे। मंगोलों का टारगेट ये था कि दिल्ली की सेंट्रल गद्दी पे जो सुल्तान बैठा है उसको मार दो, दिल्ली की सेंट्रल गद्दी पर कब्जा कर लो। अब ऐसा क्यों है, समझिए बात को। दिल्ली यहां कहीं है, इसके बीच में जो पूरा का पूरा इलाका है इसके अंदर घुसा है। अब आप में से बहुत सारे लोग बोलोगे जब इतने बड़े इलाके में मंगोल घुसा है तो उस पर कब्जा क्यों नहीं किया? उसका रीजन ये है कि मंगोल इस बात को समझते थे कि दिल्ली की जो सेंट्रलाइज सीट ऑफ, मतलब इंडिया की जो सेंट्रलाइज सीट ऑफ पावर है वो दिल्ली है। तो अगर इंडिया के ऊपर कब्जा करना है आपको तो आपको दिल्ली के ऊपर कब्जा करना पड़ेगा, और दिल्ली के ऊपर कब्जा करोगे तो नॉर्थ इंडिया के ऊपर ऑटोमेटिकली कब्जा आ जाएगा। अब अगर तुम Delhi sultanate के ऊपर कब्जा नहीं कर पाओगे तो Delhi sultanate की आर्मी भी तुमसे लड़ेगी, साथ साथ इस पर्टिकुलर इलाके में जो राजपूत रजवाड़े हैं वो भी तुमसे लड़ेंगे, जो इंडिविजुअल प्रिंसिपैलिटीज हैं वो भी तुमसे लड़ेंगे। तो मंगोल अंदर आते थे, दिल्ली पे कब्जा नहीं कर पाते थे, बाहर वापस लौट जाते थे। वो परमानेंट इस बीच के इलाके में सेटल नहीं हुई, क्योंकि उनको पता था कि परमानेंट बीच के इलाके में सेटल हो पाना मुश्किल है। और अब ये जो अलग अलग मंगोल प्रिंसिपैलिटीज थी ये यूनाइटेड भी नहीं थी। पहले तो सब कुछ चंगेज खान के कंट्रोल के अंदर था, अब ये आपस में बढ़ चुके थे चंगेज खान के डिसेंडेंट्स, तो इनकी इंटरनल पॉलिटिक्स भी उस समय पे बहुत चलती थी। ओके, लेकिन आप देखोगे कि आगे मंगोल में एक और नया कॉन्करर आएगा तिमूर, जो कि कहीं ना कहीं अंदर से बटे हुए मंगोलों को आपस में जोड़ेगा। अब मंगोल के अंदर जो कंफ्यूजन था उसका फायदा कहीं ना कहीं आप देखोगे कि दिल्ली के रूलर्स ने उठाया। अच्छा, मैं एक और बात और बता दूं, अलाउद्दीन खिलजी ने जब पुश बैक किया था ना इन मंगोलों को, मंगोल वापस तो चले गए थे लेकिन बीच में बहुत लंबे समय तक कैंपिंग होती रही थी। अब क्या होता है कि अलाउद्दीन खिलजी की जो आर्मी थी वो जब अपने खेमे की थी तो अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी आर्मी के लिए सारे जो फूड ग्रेन्स वगैरह थे वो स्टोर करके रख रखे थे। मंगोल अपने लेके आए थे, लेकिन दिल्ली के आसपास के जो इलाके थे ना वहां पे लोग बहुत सफर कर रहे थे, क्योंकि वहां लगातार डर का माहौल था, भय का माहौल था, कोई प्रॉपर ट्रेड चल नहीं पा रहा था, लोगों के पास खाने पीने की चीजें खत्म हो गई थी, लोग बहुत परेशान थे। लेकिन फिर भी ये जो दिल्ली के सुल्तान थे इन्होंने इतना दिमाग लगाया कि जैसे तैसे करके इन्होंने अपने आप को मंगोलों से बचा लिया, क्योंकि उस समय मंगोलों से बच पाना अपने आप में बहुत मुश्किल था। पहली बार जब मंगोल हारे थे ना, आप कह सकते हो, तो वो इजिप्शियन से हारे थे 1260 में जेरूसलम के पास, और अब यहाँ पे कहीं ना कहीं अलाउद्दीन खिलजी ने उनको ऑलमोस्ट हरा ही दिया था। फुल स्केल बैटल नहीं हुआ, ऐसा नहीं है कि बैटल में मंगोलों के सरदार को मार दिया अलाउद्दीन खिलजी ने, नहीं, बट अलाउद्दीन खिलजी ने मंगोलों को वापस जरूर ढकेल दिया और उनके लिए एक वही बहुत बड़ी बात थी। तो इससे यह पता चला कि जो Delhi sultanate के रूलर्स हैं ये जैसे तैसे करके मंगोलों से लोहा ले सकते हैं। अलाउद्दीन खिलजी ने भाई मंगोलों के डर से एक बहुत लार्ज एफिशिएंट आर्मी भी बनवाई थी। ब्यास और हमारे नॉर्थ वेस्ट के इलाके में बहुत सारे फोर्ट्स भी बनवाए थे। ओके, फिर बाद में देखोगे कि बहुत बार मंगोलों ने कब्जा किया, बहुत बार Delhi sultanate की आर्मी और मंगोल की आर्मी के बीच में लड़ाई हुई, Delhi sultanate हारी नहीं, मंगोलों को वापस जाना पड़ गया। 1306 में जो दवा खान था, जो कि ट्रांस ऑक्सियाना का रूलर था, उसकी मौत हो जाती है। फिर वहां पे सिविल वॉर शुरू हो जाता है, वहां पे जो थ्रेट था इंडिया के लिए कुछ समय के लिए खत्म हो जाता है, फिर तिमूर आएगा। तो ये कहानी आपकी चलती रहेगी, मंगोल्स काफी परेशान करेंगे। फिर आप देखोगे कि पूरी जो थर्टीन सेंचुरी थी, एंटायर थर्टीन सेंचुरी, 1206 से राज हुआ है कुतुबुद्दीन ऐबक का शुरू, पूरी तेरहवीं शताब्दी में Delhi sultanate कहीं ना कहीं मंगोलों से बहुत ज्यादा परेशान रही है। ओके, पंजाब पे ऑलमोस्ट पूरा का पूरा मंगोलों का कब्जा था। इंडियन साइड ऑफ पंजाब वाले में काफी हद तक मंगोल अंदर घुसाए थे, कश्मीर उनके कंट्रोल के अंदर था, दिल्ली के ऊपर वो कब्जा नहीं कर पाए। घुसे वो बहुत हद तक, दिल्ली की गलियों तक उनकी आर्मी पहुंच गई थी, लेकिन कहीं ना कहीं टर्किश रूलर्स ने, खिलजी और उससे पहले ये जो स्लेव रूलर्स थे, ममलूक रूलर्स, इन्होंने उनको पीछे ढकेल दिया। ठीक है, लेकिन आप देखोगे कि Delhi sultanate पे भी इन मंगोलों के अटैक का बहुत इंपैक्ट पड़ा है, कहीं ना कहीं Delhi sultanate वाले भी बहुत ज्यादा परेशान रहे। तो ये था पूरा का पूरा चैप्टर दोस्तों। आई होप आपको कुछ हल्का फुल्का समझ में आया हो। अगली वीडियो में internal rebellions and the struggle for the territorial consolidation of Delhi sultanate के बारे में बात करेंगे, और उसके जस्ट नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Delhi sultanate के सेकंड पार्ट पे पहुंचेंगे, जहां पे खिलजीज के बारे में और तुगलक्स के बारे में बात होगी। तो आई होप आपको मजा आ रहा होगा इन वीडियोस को सुनने में। जितना ज़्यादा हो सकता है उतना मैं इंटरेस्टिंग बना रहा हूँ। अपने व्यू पर नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। आप सब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर अब तक नहीं किया तो, ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। वीडियो को शेयर जरूर करो दोस्तों, मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, लेकिन जब आप शेयर करते हो तो मज़ा आता है, जो कि जब ज़्यादा लोग देखते हैं तो मज़ा आता है। लॉन्ग टर्म में ऑब्वियसली बात है वीडियोस अच्छी खासी जाएंगी व्यूज़ में, अभी शॉर्ट टर्म में तो थोड़े व्यूज़ कम है, बट अगर आप ज़्यादा शेयर करोगे तो व्यूज़ डेफिनेटली बढ़ेंगे। Thank you for watching friends, have a great day.